हेलो फ्रेंड्स, तो मैं आज आप लोगों के लिए तीन stocks लेकर आया हूं जिनको हम शॉर्ट टर्म्स के लिए हम लोग मॉनिटर कर सकते हैं और उनमें से एक स्टॉक तो ऐसा है जिसने बिल्कुल फ्रेश ब्रेकआउट दिया है और उसकी क्लोजिंग भी ट्रेंड लाइन के ऊपर क्लोज हुई है। और दो स्टॉक हैं जो हमको ब्रेकआउट देने की संभावना रखते हैं मंडे को या फिर कल फ्राइडे को। तो जनरली फ्रेंड्स मैं मंडे को क्या करता हूँ, जो भी stocks ब्रेकआउट दे चुके होते हैं उनका वीडियो बनाता हूँ संडे संडे नाइट को या वीकेंड्स को। लेकिन क्या होता है जब ब्रेकआउट्स देते हैं तो ड्यूरिंग ब्रेकआउट इटसेल्फ फ्रेंड्स वो दो से तीन परसेंट का बड़ा मूवमेंट दे देते हो, वो हमारा छूट जाता है। इसलिए मैं यहाँ पे आप लोग को दो stocks ऐसे लाऊं जिनने अभी ब्रेकआउट नहीं दिया है, देने की कगार पे खड़े हुए हैं, और <clears throat> एक स्टॉक है जिसने ऑलरेडी यहाँ पर ब्रेकआउट देकर रखा हुआ है जिनमें हम आराम से एंट्री ले सकते हो। चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं stocks की तरफ डिस्क्लेमर के साथ। तो फ्रेंड्स पहला stock friends Indus India bank है। तो इसमें आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड ब्रेकआउट अभी हुआ नहीं है, कल या फिर मंडे जब भी इसमें ब्रेकआउट होगा तो हम लोग यहाँ पे आराम से शॉर्ट टर्म की एक पोजीशन ले सकते हैं। दूसरा स्टॉक फ्रेंड्स मैं लेकर आया हूँ यहाँ पर एस बी I N. तो इसमें भी हम लोगों को यहाँ पर अभी फ़िलहाल ब्रेकआउट नहीं हुआ है, लेकिन तीसरा स्टॉक फ्रेंड जो है उसमें हम लोग को ब्रेकआउट हो चुका है, उसमें हम लोग बिल्कुल प्योर एंट्री ले सकते हैं। तो फ्रेंड जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड रेड कैंडल के साथ क्लोज हुआ है और अभी कितना दूर है फ्रेंड्स, अभी वन परसेंट कोई बड़ी बात नहीं है इसके लिए। एस बी आई जैसा दिग्गज stock high potential high volume generate करता है, तो अगर इसका ब्रेकआउट करता है कल तो हम लोग इसमें आराम से आराम से पोजीशन ले सकते हैं, या फिर मंडे को भी इसको हम रडार पर रख सकते हैं, यानी कि सिक्स मार्च को। तो तीसरा और जो इम्पोर्टेंट स्टॉक है फ्रेंड्स वो है हमारा आर बी एल बैंक। तो फ्रेंड्स इसमें क्या है, यहाँ पर हम लोगों को ऑलरेडी एक प्यारा सा ब्रेकआउट देखने को मिला है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि इसका ब्रेकआउट हुआ है अच्छा सा, तो यहाँ पर इमीडिएटली हम लोग पोजीशन बना सकते हैं। अब फ्रेंड्स इसको हम लोग और डिग करना है तो क्या करना है, इसके डीप एनालिसिस करना है। तो मैं एक बार पाँच मिनट के कैंडलस्टिक पैटर्न में चला जाता हूँ, कैसा दिखता है ये। तो फ्रेंड देख सकते हैं कल इसने यहाँ पर अच्छे से तेज़ी से मूवमेंट बनाया, दो परसेंट तीन परसेंट, और उसके बाद ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट देने के बाद उसने यहाँ पर फिर से डेढ़ परसेंट का बड़ा मूवमेंट दिखाया। फिर यहाँ से इसका डाउनफॉल जो करेक्शन चालू होता है, या बोलते हैं प्रॉफिट बुकिंग होती है, Intraday वाले प्रॉफिट बुकिंग करते हैं, तो प्रॉफिट बुकिंग हुई, लेकिन इतनी ज़बरदस्त प्रॉफिट बुकिंग के बाद भी वो यहाँ पर आके रेजिस्टेंस फेस किया है और उसके बाद फिर से ऊपर की तरफ जाते हुए ग्रीन कैंडल के साथ ये मार्केट क्लोज हुआ है। तो फ्रेंड्स कल हम लोग क्या कर सकते हैं, इसमें अच्छी खासी आराम से एक बहुत सिंपल स्ट्रेटजी बन रही है दोस्तों। इसमें क्या कर सकते हैं कल हम लोग, कल हम लोग अभी ये बंद यहाँ पर हुआ है तो वन परसेंट ऊपर अभी यहाँ पर बंद है। तो फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पर इस ट्रेंड लाइन के नीचे इसका पूरा पुराना इतिहास देखेंगे कि भाई ये पुराना ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है तो कहाँ तक ये गिरता है।
तो पॉइंट एक हाफ परसेंट नीचे तक जाता है दोस्तों ये जनरली इसका जो बिहेवियर है फिलहाल अभी के हिसाब से जो हम टेक्निकल एनालिसिस बोलती है। तो हम लोगों को क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर जब भी खुलता है इस जगह का एक स्टॉप लॉस लगा के हम लोग इसमें अगर नीचे भी गिर रहा है तो भी हम इसमें बाई कर सकते हैं आराम से, क्योंकि यहाँ से फिर से बाउंस बैक देने की काफ़ी संभावना है। और अगर बाउंस बैक नहीं देता है, आप लोग डे कैंडल लगाकर यहाँ पर ट्रेड करते हैं तो और भी आप लोगों को ज़्यादा अच्छी विजिबिलिटी रहने वाली है यहाँ पर। तो डे कैंडल मैंने कन्वर्ट कर लिया तो मैंने देख सकते हैं कि डे कैंडल जो है वो ट्रेंड लाइन के ऊपर यहाँ पर क्लोज हुई है। तो ये स्टॉक फ्रेंड्स काफ़ी अच्छा एक हमारे इन्वेस्टमेंट के पर्पज़ से काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्टॉक होने वाला है। और कल भी अगर ग्रीन कैंडल के साथ इसमें ओपन हो गई तो मंडे इसमें फिर एक अच्छा खासा एक ज़बरदस्त बड़ा मूवमेंट देखने को मिल सकता है। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। तो हम लोग देखते हैं फ्रेंड्स कल इसको मॉनिटर करेंगे, अगर और अच्छा होता है तो मंडे वीकेंड को हम और कुछ swing trade के लिए stocks ढूंढ के रखेंगे। तो आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब करके रखिए, अच्छा लगा तो लाइक कीजिए। थैंक्स दोस्तों, thanks for watching, bye bye.